यो वाट्सप गाइज चॉटन के मिल यहार मेरा नाम है फ्रांक्लिन वालकम बाक तू अधर गेमप्लेट वीडियो और ग्तिय फाइफ तो गाइस पिछले एपसोड में तो आप लोगों ने देखी लिया होगा कि टेक्नोस्की की गर्ल्फ्रेंड एंड पपी अम लोगों ने दे पा रहा हूँ गाइस क्योंकि मेरे घर पे एलेक्रिसिटी की प्रॉब्लम काफी जावा हो रही है जिसके कारण गाइस मैं सिर्फ और सिर्फ वीडियो शूट कर पा रहा हूँ ठीक है अब गाइस उसमें अगर चलते मैं गाइस अगर कमेंट रीट करने बैट गया तो का प्रॉब्लम का प्रॉब्लम का नाम रखा है ठीक है फिलाल अभी मैं दोस्तों अपनी जो एक पहुत ही जादा बड़िया सूपर कार है इसको भगाते बगाते लेके जा रहा हूँ गाइस लेस्टर के घर पे ठीक है तो लेस्टर ने गाइस मुझे बुलाया और यहां पर आज हम लोग जो हैं स्टील करने वाले हैं तुरी लग्शरी बाइक जो की दोस्तों यहां पर आप लोग उने अब भी तर्ग नहीं देखी होगी पुरी जीटिया फाइव में ठीक है अलग अलग लिवरी की अलग अलग बड़िया बाइक जो हैं जो हैं वैसे हैं तो काफी यह अब स्टील करने वाले हैं और धी लग्शरी बाइक जो हैं यह प्राइर्स में चेन भी लगी हुह है जो की दोस्तों एक तरसे गोस्ट्राइटर की तरह लगती है तो जरूर से देखते के लिए बने रही है प्लीज वीडियो पे और वीडियो को एंड तक जरूर देखें तो finally guys construction site पे मेरी लडाई हो गई है क्यों guys मैं अपनी car जो है यहाँ पर आके मैंने तो guys finally मेरी लेस्टर से बात हो चुकी लेस्टर ने बताया है तीन car तुम तीन बाइक तुमको स्टील करनी है तो सबसे पहले बाइक की लोकेशन है वो है guys beach side पर जो किया दोस्तो sprang के लिवरी की ठीक है तो guys आप लोग को एक बात मैं बता दू यहाँ पर जो है रेस होने वाली है क्या बोलते है GTA 5 में एक यहाँ पर दोस्तो जो बीच साइड है जैसे कि मैं आप लोग मैप लोकेशन में दिखाया वहाँ पर रेस होने वाली है उसका जो winning prize है वो दोस्तो जो इसको मतलब organize करा रही है वो करा रही है sprang मतलब sprang दोस्तो एक तरह से juice type है soda type ठीक है वो इसको जो है organize कर रही है और जो कोई भी जीतेगा तो वो guys guys जो है bike पहले लेके चला जाएगा और वो जो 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 है उसको bike मिल जाएगी और sprang के ही livery की दोस्तो वो bike है तो काफी ज़दा बढ़ी है guys अब guys हम लोग तो पहले से जाके मतलब race भी नहीं करेंगे उसको जो है जाके steal करेंगे तब फिलाल कल उसकी race है लेकिन आज जो है आपर उसमें काफी ज़दा जो है मचा दिया एक तरह से पुरे lost centos की news में ठीक है लेकिन guys वहाँ पर जो है काफी कम security है ठीक है लेकिन guys हमें कसी को भी कम नहीं समझना चाहिए ठीक है ना अब lady police officer है तो क्या हुआ भाई मतलब आप लोगों पता होना चाहिए कि भाई पुलिस पुलिस होती है वह भी दोस्तों वही ट्रेनिंग करके बने हुए है ठीक है तो भाई मुझे थोड़ा बहुत दर लग रहा है यहाँ पर क्योंकि guys यहाँ पर इत्ती जाबा security तो नहीं है तो देखो guys यह रही वह स्प्रंक का जो हाँ पर दोस्तों जो है यह race organized होगी और इसको organize करने वाला जो इसका sponsor है वो है दोस्तों Sprunk जैसे कि आप लोग यहाँ पर check out कर पा रहे हो अगर मैं आप लोगो camera से दिखाऊ यहाँ पर तो lady police officers यहाँ पर खड़ी हुई है और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो यह रागाई Sprunk soda और यहाँ पर दोस्तों यह रही वह luxury bike जैसे कि आ यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो मैं पिटते हुए और भाई फिर से मेरे को में जो है नाइट स्टिक इसने मार दिया है मूँ पे तो अभी दोस्तों मेरे को ना काफी जदे हैं पर गुसा तो आ रहा है मैं आपर किसी पर हंगावा नहीं करना चाहता था लेकिन अपन पहले हम लोगों ने जो है स्टील कर लिया है तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कितनी जादा बढ़िया लग रही है यह वाली बाइक और यह पूरी की पूरी पूरी ग्रीन कलर की है और दोस्तों स्ट्रांग सरुटा का इस पर आद दिया हुआ है जिसकी यह लिवरी बनी हुई है काफी जादा बढ़िया जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कितनी जादा क्या साउंड है इसका आप लोग सुन पा रहे होगे तो जब जिसे गई इसको भगाते है और देखते हैं और गाइस यह भी दोस्तों लक्शरी बाइक में आता है ठीक है सेकंड वाली जो बाइक है वो बहुत ही जादा लक्शरी है जैसे दोस्तों आप लोग ने देखा होगा जो डेथ रेस की बाइक होती है उनमें कितना जादा मॉडिफिकेशन होता है देखा न आप लोग ने डेथ रेस कार रेस जो जो जती भी मूवीज आई हुई है उनमें दोस्तों आ लोग ने कार देखी होंगी काफी जादा बढ़िया रहती है और क्या मतलब गजब कास में मौडिफिकेशन करते हैं और बाकी दोस्तों ये वाली बाइक जो है काफी जादा बढ़िया है जैसे कि आप लोग यह देख पारे हो इसका गाइस जो स्टाइल है वही काफी जादा लग रहा और जो कलर वाइबरेंट कलर हैं वह भी बहुत जादा बढ़िया लग रहे हैं तो अभी जल्दी से ये वाली बाइक को मैं जो है वहाँ पे जाके पार करता हूं जहां पे लेस्टर का घर है और उसके बाद दोस्तों हम लोग जो हैं दूसरी बाइक वहीं से लेक गरने के लिए ठीक हैं तो सबसे पहले यही वाला मैं जो शॉटकट हैं यहां से ले लेता हूं जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो और फाइनली गाईस लेस्टर यहीं पर खड़ा हुआ है और लेस्टर देख रहा है बस बाइब मुझे और मेरे को बाइब अंडरक्राउ खड़ा है रहे है चलो दूसरी बाइक लेकी चलते हैं उस वाली लोकेशन पर लोग को दूसरे वाली की की delegates की लुकेशन है मदरासो की लोकेशन ठीक है अगर गईज आप लोगने जीट्र फाइफ की ले ंगी होगी तो ऎप लोगो मिस्टर मदरासो का घर तो पता ही होगा तो बाइ अपने loss center से हमको ex cool कर देता है कि अपने गुंडे भेजदेता है और इतने गुंडे भेज़ता है बाइ कि हम लोग जो है उसको उसको मार ही नहीं पा सकते हैं, मतलब लगातार, गुंडे पे गुंडे पे गुंडे आते रहते हैं, और भाई हम लोग का पीछा करते हैं, और हम लोग को मानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि Mr. Madraso के पास जो टीम वर्क है, और उसके पास जो गैंग है, वो बहुत जादा पा पास जो टेक हैं, कभी भी किससे डरना नहीं है, और यहां पर सीदा अंदा स्पोर्ट सबको ठोकते चलना है, तो जैसे कि आप लोग देख पा रहते हैं, तो जल्दी से देखते हैं, गाईस लेस्टर कोन सी बाइक हम लोग को दिखाने वाला है, तीन बंदे हम लोग ने आ साफी जादा बढ़िया है, और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, अपे तेरे गन का साउंड कैसा है, सुनो आँ, काईस आप लोग, इसके गन का साउंड कितना खतरनाग था, मतलब कैसे कैसे कर रही थी, और सारे के सारे हम लोग ने बंदे तो मार दिये हैं, अब चल् सारे बंदे और हैं, यहां पर साले अपने में लड़े जा रहे हैं, और पता नहीं काईस मुझे मारने की कोश्च कर रहे हैं, लेकिन दिवाल बीच में आ रही है, और अभी इनको ना ऐसे नहीं बरेंगे, तो मैं तो साले रपीजी से मारा जाएगा, तो यहां पर गाईस, अब देखो, सब तो मैं बहुत इजली करते रहा हूं, और सब मैं बहुत जल्दी मार भी दे रहा हूं, क्योंकि गाईस मैंने आर्मर भी पहन रखा है, और गाईस बेफालतु कि मैं तबाही भी कर रहा हूं, ठीक है, लेकिन गाईस, बात का डर काफी जादा बन रहा है मेर लेकिन गई टेथ बाइक में ऐसा ही होता है क्योंकि आप लोग को पता होगा जो भी रॉव वेहिकल्स रहते हैं जैसे मान लोग की फटे फटे वेहिकल्स रहते हैं या फिर दोस्तो मतलब उनको तोड ताड के अच्छा मोडिफाइड करके इतना जादा खतरनाक बना दिया ज को कितना सही दिखा रही है हाला कि मेरे क्याल से ही एक तरह से बुलेट है और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो गाईस कितनी ही जादा बढ़िया बाइक है ठीक है तो हम लोग ने सेकेंड बाइक को भी फाइनली अच्छी तरीके से स्टील कर लिया है अब जो थर्ड बा अब पुलिस से भी पीछा चुलवाना है और गाईस उस बाइक को भी स्टील करता है अब गाईस ट्रैंकलिन का अंडर्ग्राउंड होना ठीक है ठीक है और जैसे कि आप लोग एक बात जरूर से मुझे कमेंट करके ये भी बता देना कि हमारे जो हसकी है चौप है और साथ म उसके जो बच्चे है तो गाईस हमें जो है करना क्या चीए उनके लिए एक नया घर बाय करना चीए कि नहीं बाय करना चीए ये जलूर सो मुझे कमेंट करके बता देना फाइनली मैं बाते करते करते आप लोग से पहुंच चुका हूँ यूमन लाब इस सेंटर में और यह ग्रीन नीचे लाइम बुरीन ऊपर पिंक और ये भी गाईस पूरी की पूरी दोस्तों जो है एक तरह से डेथ बायक तरह है मतलब गाईस जो अरीना वार्स होती है उनमें ये बायक यूज यूज की जाती है जो कि दोस्तों किसी को भी मतलब मैं आप लोगो सही बात एक नएक कार को तोड़ना पड़ता है आप लोगों अपने बिल्ट क्वालिटी से अपने बसल क्वालिटी से अपके जितनी भी रोबस्त आपकी दोस्तों जितनी भी बायक होगी या कार होगी वो बंदा जीतेगा तो फाइनली थार्ड बायक आप लोगों ने देख लिये ये भी बता देना कि बाई Michael Franklin को अपना नया garage भी खोलना चाहिए कि नहीं कोलना चाहिए फिर अपने घर को भी हम लोग दोस्तों जो है modified करा लेंगे और जिसके कारण दोस्तों हम सारी की सारी bikes रख पाएंगे ठीक है तो guys ये जरूर से मुझे आप लोग कमेंट करके बता देना आपका एक कमेंट भी मेरे लिए काफी ज़दा माइने रखता है ठीक है तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो 4th सार की यहाँ पर पोलिस पीछे पर चुकी है और ये देखो फणी कमेंट तो यहाँ पर आएंगे guys एक भालू भी हम लोग के साथ भाग रहा है लॉसेंटोस में भालू भी दोस्तों काफी ज़ादा आ चुके है अब guys मुझे करना क्या है आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कितनी सही यहाँ पर गाड़ी चल रही है guys यहाली जो बाइक है और जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो guys एक ही इसका चारा है इससे बचने का एक चारा यह है guys अपनी गाड़ी को तेज भगाओ और उसके बार बाई जितनी भी पुलिस हैं उन सब को जो है पास से जाके ब्लास्ट कर दो जो हेलिकॉप्टर से हैं जो लोकेशन सेंड करते रहे हैं कि भाई वेक्टिम यहाँ पर हैं सबसे पहले guys इनको डाउन कर दो तो देखो भाई मेरी जो मिसाइल की जो रेंज है ना वो नहीं पहुँच पा रही है लेकिन guys एक मिसाइल ने इसको जो है फाइनली ब्लास्ट कर दिया है तो चैसे कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर guys जो है पुलिस हट चुकी है और बिचारी यह फस चुकी है बैड लग बॉई यहाँ पर guys हम लोग ने इसको भी जो है खिल कर दिया है अब जल्दी से guys यह वाली bike को मैंना बहुत तेजी में पखाऊँगा इसकी speed check कर लेंगे जितनी भी guys मैंना अभी तक speed check करी है वो दोस्तो 400 km पर आर के speed से चलती है सारी के-सारी bike है जो guys part 2, part 3 जिसका जो आएगा वो काफी ज़ादा इंटरस्टेशन है उसमें और भी ज़ादा luxury bike आप लोग को देखने को मिलेंगी तो इस वाले part 1 में guys हम लोग उने 3 bike को steel कर लिया है ठीक है तो जैसे कि आप लोग देखी पा रहे हो जो दोस्तों death bikes थी और काफी बढ़ी आ इस प्रम की लिवरी की दोस्तों bike थी ओ वह तरी गिर के गिर के चलो बच गए हैं आपर guys हम लोग अभी Franklin अच्छे से लेके जा रहा है और यह वाली bike को भी दोस्तों मैं जो बहुत ही तेज भगाने वाला हूँ और यहां पर दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ मेरी riding देखो भी ठीक है तो ओके guys finally जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो 330, 327, 340 km पर आर की speed से यह दोस्तों bike जो है चली है फाइनली, 340 km परती आर से हम लोग बगाते बगाते आ चुके हैं यहां पर guys लेस्टर के घर पे तो guys तीनो bike स्टील हो चुके है यह वीडियो अप लोग कैसा लगा जरूर से मुझे comment करके बता देना चैनल पर new हो, please, please, please subscribe करो, bell notification को all पे टिक कर लो जैसे कि आप लोग देख पारे हो, तीनों की तीनों luxury bike हम लोगों ने guys यह स्टील कर लिया है हाला कि दो तो मेरे क्याल से सेम है, लेकिन guys जो उनका texture है और उनका दोस्तों leverage हो है वो काफी जादा खतरनाक है, तक जैसे कि आप लोग देख पारे हो, guys, इतनी फीकी तालिया बजा रहा है लेस्टर मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा है, चलो कोई नहीं, लेस्टर दोस्तों mission part 2 में हमको भेजेगा तब तक आपको लोग काम क्या है, ठीक है, आप लोग काम है, subscribe करो और सीधा bell notification को और पर टेकर लो, वीडियो को like करके जरूर जाना और जितने पिछले episode नहीं देखे हैं, वो जा के watch out कर लो, मिलते हैं next episode में, part 2 में, love you all